अलेकॉर बच्चोव प्यारे बच्चो आज के इस पिपी टी। में हमारा विशे है हिंदी वियाकरन। जिसमें हम प्राप्त करेंगे तो चलिए शुरुवात करते हैं इस कि यहां पर इस पिपी टे में आपको कुछ आगे चित्र दिखाए जाएंगे और उन चित्रों को देखकर क्रिया युक्त शब्दों से आपको वाक्य बनाना है ठीक है चलिए पहला चित्र आपको दिखाए दे रहा है तो उसमें आपको क्या दिखाए दे रहा है कि एक लड़की क्या कर रही है सेब खा रही है तो अगर हम क्र क्रिया काम चयों क्रिया मतल आई व्यौंट से थो कार रही है कि दूसरा वाक्या चित्रा आपको डिखा शाइकर रही है। तो यहां पर वाक्य क्रिया युक्त शब्द से वाक्य क्या बनता है बच्चे हस रहे हैं क्योंकि यहां पर क्रिया हसने की क्रिया हो रही है इस चित्र में आपको क्या दिखाए दे रहा है कि एक मा जो है वो बच्चे को सुला रही है तो यहाँ पर सुलाने की क्रिया हो रही है तो इसलिए वाक्य कैसे बनेगा मा राजु को सुला रही है ठीक है इस चित्र में हमको दिखाए दे रहा है कि एक औरज जो है वो एक बच्ची को खाना खिला रही है इस बार चित्र से क्या दिखाई दे रहा है रहाैध कि लडगा है वह भना क्रिया हो इंदस् convince दें उगण दस्की उतक्त देू दुन है स्क्राइब के में इस तो क्रिया उक्तका बनता है पिर क्रिया रीड़ाय और है टीक है यहां पे एक अलमारी है जिसमें खिलोने रखे हुए है तो वाक्य क्या बनता है अलमारी में खिलोने सजे है तो बच्चों हमने जो भी वाक्य देखें उनिसे हमने क्या समझ में आता है कि जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना व्यक्त हो उन्हें क्रिया कहते हैं यानि ऐसे शब्द जो हमें किसी कोई काम करने या होने की जानकारी देते हैं मालूमा देते हैं उसे क्रिया कहते हैं जिसे शब्द है रोया, खा रहा है, जाएगा, आदी उधारन सुरूप अगर एक वाक्य यह है कि मैंने खाना खाया तो देखा जाये तो इसमें क्रिया खाया जो शब्द है वो क्रिया का शब्द है क्योंकि यहाँ पे इस वाक्य में काम क्या हो रहा है खाना खाने का तो खाया शब्द क्या है क्रिया है और अगर हम हिंदी परीज भाषा में व्याकरन मिक्रिया का सही परीभाषा देखें तो जिस शब्द अत्वा शब्द सम्हू के द्वारा किसी कार्य के हूने अत्वा किये जाने का वोध हो उसे क्रिया कहते हैं जैसे सीता नाच रही है, बच्चा दूद पी रहा है, सुरेश कॉलेस चा रहा है, शिवाजी बहुत वीर थे, अब इन वाक्यों में नाच रही है, पी रहा है, जा रहा है, शब्दों से कार्य व्यपार का बोध होता है, कार्य के होने का बोध होता है इन सबी शब्दों से किसी कार्य के करने अथ्वा होने का बोध होता है अथिये किरियाएं हैं तो बच्चों, आज हमने एक बहुत सी साधरन सी बात सीखी, कि ऐसा शब्द जो किसी भी काम होने या करने की जानकरी देता है, उसे क्रिया कहते हैं, मैं आशा करती हूँ, कि पीपीटी आपको समझ में आया होगा, और आप इसे ज़रूर लाइक करेंगे, धन्यवाद